नमस्कार, आज हम बात करने जा रहे हैं यूटीएल के स्मार्ट एलईडी टीवी के बारे में, जो यूटीएल के पास दो अलग-अलग साइज में उपलब्ध है, 40 इंच और 32 इंच। यह टीवी फुल एचडी के साथ स्मार्ट भी है, जिसमें एंड्रॉयड वर्जन 8 और इसमें एक जीबी रैम और आठ जीबी रोम इंस्टॉल है। यह टीवी लाइट वेटेड है। साउंड क्वालिटी की बात करते हैं। यूटीएल स्मार्ट टीवी में सराउंड साउंड के दो स्पीकर्स हैं, जिससे ऑडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। Power on off. UTL smart TV में टीवी को ऑन और ऑफ करने का स्विच दिया गया है। मेन्यू। यूटीएल टीवी में मेन्यू का स्विच दिया है ताकि टीवी के मेन्यू में जाकर सेटिंग चेंज कर सकें। Channel plus minus. UTL TV में चैनल चेंज करने का स्विच दिया गया है। Volume plus minus. UTL TV में वॉल्यूम को कम और ज़्यादा करने के लिए स्विच दिया है। इन ऑप्शन का यूज़ रिमोट से भी कर सकते हैं और मैनुअल भी कर सकते हैं। आर जे फोर्टी फाइव इस पोर्ट का यूज़ इंटरनेट केबल को टीवी से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। ए वी वन और टू इनपुट। इस टीवी में दो ए वी पोर्ट हैं। इस पोर्ट का यूज़ टीवी में सेट टॉप बॉक्स को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है ताकि टीवी में वीडियो और ऑडियो को देख और सुन सकें। वीजीए सिग्नल इनपुट। इस पोर्ट का यूज़ टीवी में लैपटॉप और कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए 15 पिन का वीजीए पोर्ट दिया गया है। पीसी ऑडियो इनपुट। इस पोर्ट का यूज़ सिस्टम के ऑडियो को टीवी के साथ कनेक्ट करने के लिए दिया गया है। एचडीएमआई इनपुट। इस टीवी में दो एचडीएमआई इनपुट हैं, जिसका इस्तेमाल आप एवी पोर्ट की जगह कर सकते हो। एंटीना इनपुट। इस पोर्ट का यूज़ टीवी से एंटीना को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। हेडफोन। इस टीवी में आपको हेडफोन का ऑप्शन दे रहे हैं। एसडी कार्ड। इस टीवी में आपको एक एसडी कार्ड का ऑप्शन दे रहे हैं ताकि आप मोबाइल और डिजिटल कैमरा का डाटा अपने टीवी में देख सकें। यूएसबी। इस टीवी में दो यूएसबी पोर्ट हैं। इन पोर्ट का यूज़ पेन ड्राइव को टीवी से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। आइए अब हम टीवी के फीचर्स के बारे में बात करते हैं। यह टीवी के सोर्स हैं जिसका यूज़ अलग-अलग तरीकों से कर सकते हैं, जैसे A V T, A V one, A V two, H D M I, V G A, जिसका यूज़ टीवी को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। अब हम टीवी के सेटिंग्स के बारे में बताते हैं। इसमें नेटवर्क सेटिंग है जिसका यूज़ टीवी में इंटरनेट चलने के लिए किया जाता है। लाइन और वाईफाई दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। वाईफाई चलने के लिए आपको वायरलेस सेटिंग में जाना होगा और वाईफाई यूज़र नेम सेलेक्ट करना होगा, फिर उसका पासवर्ड एंटर करना होगा ताकि आपका टीवी वाईफाई से कनेक्ट हो सके।
Image and sound setting, इसका यूज़ इमेज और साउंड की क्वालिटी को चेंज करने के लिए किया जाता है। टाइम सेटिंग, इसका यूज़ टाइम को सेट करने के लिए किया जाता है। कॉमन सेटिंग, इसका यूज़ लैंग्वेज और बाकी सभी सेटिंग का इस्तेमाल करने के लिए किया जाता है। अकाउंट्स, इसका यूज़ टीवी में अपने जीमेल अकाउंट को ऐड करने के लिए किया जाता है। इंफॉर्मेशन, इसमें टीवी की ओवरऑल इंफॉर्मेशन दी गई है जिसको आप देख सकते हैं। अब हम टीवी ऐप के बारे में बात करते हैं। इस टीवी में एंड्रॉयड ऐप है जिसका यूज़ एंटरटेनमेंट के लिए किया जाता है। इसमें एमकास्ट ऐप भी है जिसका यूज़ आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को टीवी से कनेक्ट करने के लिए कर सकते हैं।
ओवरऑल बात करें तो यूटीएल का टीवी काफ़ी अच्छा है। फुल एचडी होने के साथ साथ स्मार्ट एंड्रॉयड फीचर के साथ आ रहा है और यह आपके नज़दीकी शॉपी पे भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें नौ दो पाँच शून्य आठ आठ पाँच आठ आठ पाँच पर। धन्यवाद।